हेलो एवरीवन, आप सभी का The e nub पर स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 010 का Lesson 2 पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे प्राचीन नगरों के अध्ययन संबंधित विभिन्न विचारधाराओं के बारे में। प्राचीन नगर होते क्या हैं? तो एशियन सिटीज़ हड़प्पा, मोहनजोदड़ो ये प्राचीन नगर के तौर पर जाने गए। जब इनके बारे में स्टडी किया जा रहा था, अध्ययन किया जा रहा था कि लोग यहाँ पर किस तरह से नगर व्यवस्था थी, लोगों का जीवन व्यापन किस तरह से था और उनका सांस्कृतिक, राजनीतिक, आर्थिक महत्व किस प्रकार का था, स्वरूप किस प्रकार का था, तो स्टडी करने वाले जो भी लोग थे, इतिहासकार, पुरातत्ववेत्ता, तो उनकी एक विचारधारा बनती चली गई, अप्रोच बनता चला गया। तो हम उनकी विचारधारा, अप्रोचेस को यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले एक बेसिक चीज़ें आपको जानना बहुत ज़रूरी है। हिस्ट्री के अंदर में जब भी हम किसी टॉपिक को स्टडी करते हैं तो हम उसके सबसे पहले स्रोतों के बारे में जानकारी लेते हैं कि यहाँ पे स्रोत क्या है, इसके बारे में हमें जानकारी का आधार कहाँ से मिल रहा है, जानकारी मिल कहाँ से रहा है, ठीक है, कैसे हम इसको प्रूफ कर रहे हैं। सपोज करते हैं यहाँ पे मौर्य साम्राज्य है, मौर्य साम्राज्य के जानकारी के स्रोत क्या हैं? तो यहाँ पे प्रमुख तौर पर दो स्रोत होते हैं हिस्ट्री के अंदर में हमेशा हर टॉपिक के लिए। तो आता है, पहला होता है पुरातात्विक स्रोत। पुरातात्विक स्रोत का मतलब क्या होता है कि जो भी पुरातत्व के आधार पर हम चीज़ें बता रहे हैं कि ये चीज़ें ऐसी हैं, इसके आधार पर हम इसको प्रमाणित करते हैं, तो उसको हम पुरातात्विक स्रोत के अंदर में रखते हैं। पुरातात्विक स्रोत के अंदर में क्या क्या आते हैं? तो सिक्के हो गए, मनके हो गए, मृतभांड हो गया, ये सारे पुरातात्विक स्रोत के आधार पर आते हैं। दूसरा होता है हमारा यहाँ पे साहित्यिक स्रोत। साहित्यिक स्रोत क्या है कि जिसके आधार पर हम ये प्रूफ कर सके कि ये मोहन मौर्य साम्राज्य है, ये हड़प्पा है। साहित्यिक आधार के अंदर में मेनली आते हैं ग्रंथ, ठीक है, ग्रंथ आते हैं, किताब आते हैं, ठीक है, वृत्तांत आते हैं, ये सारी चीज़ें क्या आते हैं साहित्यिक स्रोत के अंदर में रखा जाता है और इनके आधार पर हम इसको प्रूफ कर सके कि ये मौर्य साम्राज्य है, तो ये साहित्यिक स्रोत होता है। हड़प्पा काल के अंदर में हम बात करें, हड़प्पा पूरा मोहनजोदड़ो की हम बात जब करते हैं तो यहाँ पे साहित्यिक स्रोत के प्रमाण नहीं मिलते हैं, जबकि हम पुरातात्विक आधार पर ही इनको प्रूफ करते हैं कि इस तरह से ये हड़प्पा सभ्यता है और मोहनजोदड़ो है, ठीक है, समझ में आता है। वापस हम अपने टॉपिक पे आते हैं और इसको समझते हैं डिटेल में। मैंने इसके लिए एक प्रॉपर पीडीएफ बना रखी है, ठीक है, जो आपको Telegram के ग्रुप में मिल जाएगा The e nub के, वहाँ से आप डायरेक्टली इसको विजिट करके ले सकते हो। तो हम MA History MHI 10 का जो Lesson 2 है हम उसको पढ़ रहे हैं। आपके चैप्टर का नाम हो गया प्राचीन नगरों के अध्ययन संबंधित विचारधाराएं, जिसके अंदर में हम बात करें मेनली तो जो प्राचीनतम नगर के तौर पर हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को जाना जाता है, ठीक है, ये भारत के ही नहीं विश्व के सबसे प्राचीन नगरों के तौर पर जाना गया, जिनका टाइम पीरियड जो है पूरा उदय का 2600 ईसा पूर्व से लेकर 1900 ईसा पूर्व का टाइम पीरियड माना जाता है कि यहाँ से यहाँ तक चला, ठीक है। नगरों का जो अस्तित्व है 700 वर्षों तक रहा और नगरीकरण का जो पहला चरण था वो 1900 में समाप्त हो चुका था। 2600 में स्टार्ट हुआ, 1900 ईसा पूर्व में इसका समाप्त हो चुका था। इसके बाद ये भी माना जाता है इतिहासकारों के द्वारा इसका दूसरा चरण स्टार्ट होता है। दूसरा चरण का जो आरंभ है 500 ईसा में होता है, 1900 में खत्म हुआ, उसके बाद 500 ईसा में दूसरा चरण स्टार्ट होता है और 1000 वर्षों तक वो जारी रहा, ये माना जाता है इसके अंदर में। यहाँ पे जो मेनली इसके अगर स्रोत देखोगे, अध्ययन के स्रोत, जब हम हड़प्पा सभ्यता के बारे में पढ़ रहे हैं तो इसके अध्ययन के स्रोत क्या हैं, तो अभिलेख, सिक्के, मुद्राएं, ये प्रमुख स्रोत हैं। क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि किसी भी हम जब टॉपिक को पढ़ते हैं तो उसका दो ही आधार होता है। पहला होता है पुरातात्विक आधार। पुरातात्विक आधार पर हम सिक्के, मनके, मृतभांड, इनके बारे में हम बात करते हैं। दूसरा होता है साहित्यिक आधार। साहित्यिक आधार के अंदर में हम ग्रंथ, साहित्य, इनके बारे में बात करते हैं। तो हड़प्पा सभ्यता के जो प्रमुख स्रोत थे, अभिलेख थे, सिक्के थे, मुद्राएं थे।
पर जब हम यहाँ पे ग्रंथ लिखते हैं तो ग्रंथ में क्या, तो कई सारे ऐसी किताबें लिखी गई इतिहासकारों के द्वारा जिनको भी आधार बनाकर हम आज के समय में स्टडी करते हैं हड़प्पा सभ्यता के बारे में, तो उसको हम ग्रंथ की श्रेणी में रखकर यहाँ पे हम बात करते हैं। ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूँ इसका जो टॉपिक का मेन यहाँ पे स्टार्ट होता है आपका हड़प्पाकालीन नगर के बारे में, जहाँ पे सबसे पहले हड़प्पा नगर के बारे में पता किसको चलता है, तो चार्ल्स मेसन को पता चलता है, जिन्होंने हड़प्पा नगर के उधर दौरे पे थे। ठीक है, अंग्रेजी अधिकारी थे, वो हड़प्पा नगर के दौरे पे थे। ठीक है, तो उन्होंने ये देखा कि नगर के टीले के रूप में, मतलब एक टीले के रूप में ऊंचा खावड़ ऐसे बना हुआ टीले के रूप में है। ठीक है, इस तरह से मान लो टीले के रूप में है। तो उन्होंने इसको देखा, सबसे पहले इनको आभास हुआ, पर इन्होंने इसके ऊपर गौर नहीं किया और ये चले जाते हैं। ठीक है, तो ये सबसे पहले जो हड़प्पा नगर जिनके नज़र में आया था तो वो चार्ल्स मेसन थे, जो एक अंग्रेजी अधिकारी थे। फिर उसके बाद में जनरल कनिंघम आते हैं। ठीक है, यहाँ पे आपको ट्वेल्थ के अंदर में एक आपने टॉपिक पढ़ा होगा जनरल कनिंघम का भ्रम। भ्रम मतलब क्या होता है, इल्यूजन एक तरह से। तो जनरल कनिंघम को एक मोहरे मोहर मिलती है जिसके आधार पर यह पता चलता है कि हड़प्पा सभ्यता का मोहर है। ठीक है, और जनरल कनिंघम क्या होता है कि जब वो किसी और चीज़ को खोज रहे थे तो उनको हड़प्पा सभ्यता का मोहर एक मिल जाता है, जिसके आधार पर इनको ये पूरा हड़प्पा सभ्यता के बारे में पता चलता है। पर उसको ये सीरियस होकर उसको खोजते नहीं, वहीं पर उसको छोड़ के चले जाते हैं। ठीक है, वो मोहर रख लेते हैं और बाकी वो उतना ज़्यादा हड़प्पा सभ्यता के अंदर में दिलचस्पी नहीं दिखाते। उसके बाद में एक अंग्रेजी अधिकारी आते हैं जॉन मार्शल, जिनके द्वारा पूरी हड़प्पा सभ्यता को खोजा गया, पूरे हड़प्पा सभ्यता की साइट को खोजा गया। हड़प्पा सभ्यता, मोहनजोदड़ो, जो पूरा ये पूरा जो सभ्यता है सिंधु घाटी की सभ्यता, इनको पूरा खोजा गया। ठीक है, सिंधु घाटी की सभ्यता में इसको कहते क्यों हैं, तो क्योंकि सिंधु नदी के किनारे है, इसके कारण से हम सिंधु घाटी की सभ्यता कहते हैं। बाद में रखालदास बनर्जी, दयाराम साहनी जो भारत के पुरातत्व इतिहासकार थे, उनके द्वारा इसको आगे बढ़ाया गया और इसको पूरा खोजा गया, रिसर्च किया गया। इसके अंदर में हम बात करें पुरातात्विक आधार, जैसे जो पुराना आधार रहा जो हड़प्पा सभ्यता के बारे में बात करने का कि हड़प्पा सभ्यता की जानकारी कैसे मिलती है, तो पुरातत्व के आधार पर। पुरातत्व मतलब क्या, जो पुरानी चीज़ें मिली हैं, पुरा मतलब पुराना, तत्व मतलब चीज़ें, ठीक है, जो पुरानी चीज़ें मिली है उनके आधार पर हम हड़प्पा को डिफाइन करते हैं कि हड़प्पा इस प्रकार का रहा होगा। ठीक है, तो मिलता क्या क्या चीज़ें हमें, तो सेलखड़ी मोहरें मिलती हैं। सेलखड़ी मतलब एक तरह का पत्थर होता है जिसके आधार पर मोहरें बनाई जाती थी, मोहर बनाई जाती थी। ठीक है, शिल्पकृत आकृतियां मिलती है, कई सारी मूर्तियां मिली, शिल्पकृत मिली, अलग अलग चीज़ें मिली, तो उसके आधार पर हम बताते हैं ये लंबी पाषाण खुरचनी, जो जानवर और जानवरों को खुरचने के लिए या फिर अलग अलग तरह से उपयोग करने के लिए खुरचनी मिलती है, इनके आधार पर हम हड़प्पा सभ्यता को डिफाइन करते हैं। ये तो मैंने यहाँ पर छोटा सा चीज़ें लिया कि ये चीज़ें हैं, पर नॉर्मली मैंने आपको हड़प्पा सभ्यता कई बार पढ़ाया, जिसके अंदर में अगर मैं नगरीय व्यवस्था उनका बताऊँ तो नगरीय व्यवस्था उनका दो पार्टों में बटा होता था, दुर्ग और निचला शहर करके इनका दो व्यवस्था में बटा होता था। दोनों शहर जो होते थे किले बंद होते थे, प्रॉपर तरीके से किले बंद होते थे। दुर्ग शहर के जो आबादी थी, कम आबादी वाला क्षेत्र था, पर वो किले बंद थे और उसका जो आधार ये लगाया जाता है, अनुमान ये लगाया जाता है कि दुर्ग शहर जो था, दुर्ग जो, जो पूरा था, वो दुर्ग मतलब होता है किला।
तो दुर्ग जो पूरा था वो उच्च वर्ग के लिए था, जो अधिकारी या उच्च वर्ग थे जो उनके लिए था, राजाओं के लिए था। और नि, जो निचला शहर था वो नीचे वाले लोगों के लिए था, इसकी घनी आबादी वाला क्षेत्र था। नगरीय व्यवस्था की अगर इसके अंदर में बात करोगे तो घरों को बनाने से पहले कच्ची मिट्टी ईंटी ईंटों का प्रयोग किया जाता था, उनका बेस बनाया जाता था, आधार बनाया जाता था। घरों के साथ साथ में नालियों का निर्माण करवाया जाता था। जो उनकी गलियां होती थी वो 90 डिग्री समकोण पर काटती थी, ठीक है, गिड़ पद्धति पर आधारित उनकी गलियां थी। तो इस तरह करके मैंने बहुत बार आपको हड़प्पा सभ्यता के बारे में बताया है, आपको पता होगा। यहाँ पे आगे हम बात करें तो 1940 के दशक में सिंधु पर्वतीय क्षेत्र के अंदर में, सिंधु घाटी के अंदर में छोटी छोटी अनेक बस्तियों की खुदाई होती है। जैसे क्या होता है कि जैसे ये जैसे चार्ल्स मेसन आते हैं तो उन्होंने देखा कि भैया ये हड़प्पा सभ्यता के अंदर में टीले बने हुए हैं, इस तरह से टीले हैं, ठीक है। क्योंकि देखो अब जो पुरानी चीज़ें थी, पुराने जो इमारतें थी, जो पुराने घर थे, पूरा जो नगर था वो तो नीचे दबता चला गया, उसके ऊपर मिट्टी मिट्टी लेयर्स डलती चली गई। तो जिस तरह से घर था ऊंचा नीचा, तो उसके हिसाब से टीले बनते चले गए, रेत के मिट्टी के जो भी थे टीले बनते चले गए, ठीक है। तो जब इसकी खुदाई होने लगी तो वहाँ पे हड़प्पा सभ्यता सबसे पहले मिला, तो उसको नाम पूरे पूरे स्थल को हड़प्पा सभ्यता कह दिया गया। पर साथ साथ में ये देखा गया कि हड़प्पा सभ्यता तो एक छोटा सा अंग था, पर जो उसका मेन जो पूरा पार्ट था वो सिंधु घाटी के अंदर में फैला हुआ था, जिसको हम मोहनजोदड़ो कहते हैं, पूरा वो विकसित था पूरा, ठीक है। और साथ साथ में जब उनकी और खुदाई होने लगी सिंधु घाटी के पर्वतीय क्षेत्र के अंदर में और खुदाई हुई, सिंधु घाटी के अंदर में और अनेक छोटी छोटी बस्तियां मिली, ठीक है। तो हमें और भी ज़्यादा बस्तियाँ देखने के लिए मिलती है, जिसका जो स्वरूप था सेम था, ऑलमोस्ट सेम स्वरूप हमें यहाँ पे कह सकते हैं। यहाँ पे डॉक्टर पिगेट करके एक और आते हैं जिनके जिनके द्वारा ये कहा जाता है कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो क्या है, एक राज्य की जुड़वा राजधानी के तौर पे वो दिखाती हैं कि ये कोई राज्य रहा होगा, ठीक है, उनकी ये राजधानी के तौर पे है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा विकसित है। जैसे दिल्ली को आप देखोगे तो दिल्ली सबसे ज़्यादा विकसित है पूरे भारत के अंदर में। विकसित होने का कहने मतलब क्या है कि यहाँ पे सर्वोच्च न्यायालय यहीं पर है, ठीक है। अगर किसी भी तरह का कोई भी मैटर हो रहा है तो यहीं पर है, संसद यहीं पर है, प्रधानमंत्री यहीं पर बैठ रहे हैं, ठीक है। तो अगर किसी छोटे से अधिकारी को भी कुछ करना है तो वो दिल्ली में ही आकर करवा सकता है। तो मतलब क्या, केंद्र के तौर पर हम इसको दर्शाते दर्शाते हैं। तो यहाँ पे डॉक्टर पिगेट आते हैं, वो कहते हैं कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो क्या है, एक ही राज्य की जुड़वा राजधानी के तौर पर उसको डिफाइन करती हैं। इनके द्वारा यह भी कहा जाता है कि केंद्रीय सरकार क्या करता होगा, सीमा शुल्क लगाता होगा यहाँ पे आने जाने के लिए, जिसके कारण से ये सबसे ज़्यादा घनी आबादी है, सबसे ज़्यादा यहाँ पे विकसित स्वरूप है यहाँ पे, इस तरह से इनका माना गया। हड़प्पा नगर और मेसोपोटामिया समान ही है, दोनों को इन्होंने इक्वल माना, ठीक है। मेसोपोटामिया जो मिस्र की सभ्यता थी, मेसोपोटामिया जिसके बारे में आप पहले भी पढ़ चुके हो, तो मेसोपोटामिया को यहाँ पे हड़प्पा से कंपेयर किया इन्होंने डॉक्टर पिगेट ने, और इन्होंने कहा कि दोनों की जो स्ट्रक्चर है वो ऑलमोस्ट समान ही है, यहाँ पे ये माना। अब देखो जब हम इन चीज़ों को स्टडी कर रहे हैं तो यहाँ पे टाइम पीरियड आता है उन्नीस सौ सैंतालीस का। उन्नीस सौ सैंतालीस में क्या होता है तो हमारे भारत का विभाजन होता है। भारत के विभाजन के साथ में जो ये पूरा हड़प्पा सभ्यता की जो साइट थी, मोहनजोदड़ो हड़प्पा सभ्यता की पूरी साइट थी, सिंधु घाटी का पूरा जो एरिया था वो हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान में चला जाता है और भारत के पास नहीं बचता है। जिसके बाद में क्या होता है कि भारत के अंदर में भी अलग अलग जगहों पर खुदाई का काम शुरू होता है और भारत के अंदर में पुरातात्विक विभाग के द्वारा नई नई जो पुरातात्विक स्थल थे उनको खोजने का कार्य किया जाता है, जो हड़प्पा से काफ़ी ज़्यादा मिलते जुलते थे और अलग अलग इतिहासकारों के द्वारा अलग अलग विचारधाराएं उसके रिगार्डिंग में बनती है।
यहाँ पे मैं बात करूं तो ये नॉर्मली अब समझ में आ गया कि पुरातात्विक विभाग के द्वारा ये चीज़ें पुरातत्व के आधार पर ये चीज़ें डिफाइन की गई। अब आता है नई तकनीक, नई आंकड़ों के द्वारा उसको व्याख्या करना, ठीक है। अब क्या होता है कि नई नई तकनीकें आने लग जाती हैं, उसके आधार पर उसको डिफाइन करने की कोशिश की जाती है कि ये चीज़ें ऐसी रही होंगी। देखो अब नई तकनीक के आधार पर क्या होता है कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को समान नहीं माना जाता है। जब नई तकनीकों का उपयोग किया जाने लगा तो वो देखा गया कि हड़प्पा अलग है, मोहनजोदड़ो अलग है, दोनों के अंदर भी कोई सिमिलैरिटी नहीं है, ये माना जाने लगा, ठीक है। भौतिक संरचनाओं और धर्म के आधार पर सकारात्मक संबंध दिखता है। जो भी भौतिक संरचना थी जिस तरह से बना हुआ था और धर्म के आधार पर यह देखा गया दोनों में सिमिलैरिटी तो है पर नॉर्मल सिमिलर नहीं है, ये माना गया, ठीक है। विभिन्न प्रांतों गुजरात, राजस्थान, पंजाब, उत्तर प्रदेश, ठीक है, इन सब जगहों पे हरियाणा में गहन सर्वेक्षण हुआ और उनके आधार पर गैर हड़प्पाकालीन स्थल प्राप्त हुए। गैर हड़प्पाकालीन स्थल क्या कि ऐसे स्थल जो हड़प्पा काल के नहीं हैं, ठीक है, ऐसे स्थल मिले। पर बहुत सारे इतिहासकार ये मानते हैं कि ऑलमोस्ट दोनों में सिमिलैरिटी है, दोनों स्थल ही हड़प्पा स्थल है। अब इसकी जरूरत क्यों पड़ी कि गुजरात, राजस्थान और पंजाब के उत्तर प्रदेश के अंदर में हम खुदाई कर रहे हैं? रीजन ये रहा कि जो हड़प्पा सभ्यता का पूरा जो क्षेत्र है वो हमारे पाकिस्तान में चला गया उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत विभाजन के साथ में, जिसके बाद भारत के अंदर में इसके ऊपर जोर दिया गया कि हमें भी अपने जो भी स्थल हैं उसके बारे में जांच पड़ताल करना चाहिए, क्या पता भारत के अंदर में भी इसका स्वरूप देखने के लिए मिले। जिसके बाद गुजरात के अंदर में लोथल हो गया, हरियाणा के अंदर में कालीबंगन हो गया, पंजाब, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, इन सभी जगहों पर खुदाई का कार्य शुरू किया गया और बहुत सारे बहुत सारे स्थल यहाँ पे प्राप्त हुए, ठीक है। भारतीय पुरातत्व विभाग के द्वारा सर्वेक्षण किया गया जिसमें 1950, 1960 और 1990 के दशक में उत्खनन कार्य किया गया इसके लिए, ठीक है। अलग अलग दशक में अलग अलग लोगों के द्वारा यहाँ पे उत्खनन कार्य किया गया। जब हम भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग की बात करते हैं तो यहाँ पे दयाराम साहनी, रखालदास बनर्जी को हम भूल नहीं सकते, क्योंकि सबसे ज़्यादा महत्व हड़प्पा सभ्यता की साइड के ऊपर वर्क करने का उन्हीं को जाता है, दयाराम साहनी, रखालदास बनर्जी। आगे मैं बात करूं दोस्तों तो यहाँ पे नई तकनीकों का उपयोग शुरू हो गया। नई तकनीकों का उपयोग से क्या अर्थ था कि नई नई तकनीकों के आधार पर, ठीक है, हड़प्पा सभ्यता को डिफाइन किया जाने लगा। पहले क्या था कि जो भी पुरातत्व विभाग के द्वारा जो भी चीज़ें मिल रही थी तो उसके आधार पर डिफाइन किया जाता था कि हड़प्पा सभ्यता इस प्रकार का है, जो मनके मिले, मोहरे मिले, उसके आधार पर डिफाइन किया जा रहा था। पर अब नई तकनीकों का उपयोग किया जा रहा था। नई तकनीकों के अंदर में आ जाता है भौगोलिक सूचना प्रणाली, जी I S प्रणाली के आधार पर उसका उपयोग किया जाना, ठीक है, कार्बन डेटेड का उपयोग किया जाना कि किस टाइम पीरियड में उसके बारे में जानने के लिए कार्बन विधि तिथि का उपयोग किया जाना, ठीक है, इस तरह से चीज़ों का उपयोग किया जा रहा था। हड़प्पा कालीन जो पुरातात्विक विभाग के द्वारा नए आंकड़े मिले, नए आंकड़ों के आधार पर किसका अनुमान लगाया जा रहा था कि व्यापार किस प्रकार से होता था, राजनीतिक संगठन किस प्रकार के थे, ठीक है, प्रौद्योगिकी के विकास किस प्रकार से होता होगा, शिल्प किस प्रकार से व्यापार करते थे शिल्प का, हड़प्पा संस्कृति किस प्रकार की रही होगी और नगरों का पतन किस प्रकार का हुआ, इसके बारे में नए आंकड़ों के आधार पर, नई तकनीकों के आधार पर अनुमान लगाया गया, इसके बारे में पता लगाया गया।
यहाँ पे एक और आते हैं रत्नाकर करके एक इतिहासकार आते हैं जो कहते हैं कि जो हड़प्पा सभ्यता है, पूरा हड़प्पा मोहनजोदड़ो है, और ये व्यापार करने के लिए जो भारत के आसपास के जो क्षेत्र मिले, ये व्यापार करने के लिए लंबी दूरी के व्यापार नेटवर्क का उपयोग करते होंगे, एक जगह से दूसरी जगह व्यापार करने के लिए लंबी दूरी तय करके जाते होंगे। इन्होंने ये अपना विचारधारा रखा। साथ साथ में ये कहते हैं कि हड़प्पा जो कालीन है वो बाट मोहरे जो थे उनके सामाजिक जीवन को जानकारी देते हैं कि किस तरह से बांटों का उपयोग किया जाता था। बांट की जो संख्या थी वर्ग के आकार में बांट हुआ करता था, जैसे दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, तो इस तरह से जो थे पूरा ये वर्ग के आकार में यहाँ पे बांटों का उपयोग किया जाता था, ठीक है। और इनके सामाजिक जीवन की जानकारी देती है जो डॉक्टर से, सेरीन रत्नाकर के द्वारा यहाँ पे माना गया। राजनीतिक संरचना का एक विवादास्पद विषय है। इनकी राजनीतिक संरचनाओं के बारे में अलग अलग इतिहासकारों के द्वारा बोला गया कि किस प्रकार का इनका राजनीतिक संरचना है, तो उसको अलग एक विवादास्पद विषय के तौर पे देखा गया कि, कि उसके बारे में कोई सटीक जानकारी नहीं मिलता है। कुछ कहते हैं कि एक राज्य के अंग रहे होंगे, एक राजा के द्वारा लीड किया जाता था, ठीक है। कुछ कहते हैं कि यहाँ पे राज्य विहीन, राजा विहीन राज्य था जो अपने आप ही बढ़ रहा था, अपने आप विकसित हो रहा था, एक ग्राम के तौर पर उसको दर्शाते हैं। तो यहाँ पे कई सारे इतिहासकारों का बीच में आपस में मतभेद था। ये मेनली टॉपिक थे जो यहाँ पे आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं, जिसके आधार पर मैंने यहाँ पे क्लियर किया, ठीक है। अगर आप देखोगे यहाँ पे क्वेश्चंस भी देखोगे, क्वेश्चन किस तरह के बनते हैं, तो क्वेश्चन यहाँ पे आते हैं आपके हड़प्पा सभ्यता के प्राचीन नगरों को लेकर के किस तरह से यहाँ पे नगर थे, ठीक है। तो ये वाला हमारा टॉपिक यहाँ पे खत्म हो जाता है। अब मेनली यहाँ पे हम इन टॉपिक के बारे में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आता है कि प्राचीन प्रारंभिक ऐतिहासिक नगर किस प्रकार के थे। तो इतिहासकारों के द्वारा तीन भागों में इसको बांटा गया कि आरंभिक नगर किस प्रकार के थे, प्रारंभिक नगर किस प्रकार के थे। एक तो बोला उन्होंने कि ग्रंथों के आधार पर, ठीक है, ग्रंथों के आधार पर बताने वाले कौन कौन से थे, ठीक है। तो जैसे चट्टोपाध्याय थे, उन्होंने बोला कि ग्रंथों के आधार पर ये सारी चीजें रही होंगी, ठीक है। बी बी दत्त हो गए, ब्रजलाल चट्टोपाध्याय हो गए, इन्होंने बोला कि ग्रंथ के आधार पर हड़प्पा सभ्यता है। ग्रंथ के आधार पर मतलब क्या, जो भी खोज हुई, जो भी पुरातात्विक विभाग के द्वारा जो भी लिखा गया, उनके आधार पर हड़प्पा सभ्यता को उन्होंने माना। दूसरा हुआ आरंभिक नगरीकरण का समझ, जो नगरीकरण को जानता था, जो समझता था, जिसने रिसर्च किया, ठीक है, जो वहां पे गया देखा, उसके आधार पर उन्होंने डिफाइन किया कि ये चीजें इस प्रकार से रही होंगी। जिसके अंदर में आप बात करोगे तो रामशरण वर्मा, रामशरण, ठीक है, रामशरण शर्मा, दामोदर धर्मानंद कोसाम्बी, ठीक है, इनके द्वारा इसके बारे में डिफाइन किया गया। तीसरा यहाँ पर आता है केंद्रों की खोज, जो भी था उसको जाके खोज करना, उत्खनन करना, उसके आधार पर यहाँ पे चीज़ों को डिफाइन करना। तो ये इस तरीके से हड़प्पा सभ्यता को डिफाइन किया गया, जिसके अंदर में आप बात करोगे तो मोनिक स्मिथ करके आते हैं, जॉर्ज एटा एडारसी करके आते हैं, जिन्होंने इसका उत्खनन के जरिए उसको डिफाइन किया कि हड़प्पा सभ्यता इस प्रकार का रहा होगा, ठीक है। कुछ इतिहासकार यहाँ पे हड़प्पा सभ्यता को जो प्रारंभिक ऐतिहासिक मध्यकाल के अंदर में उसको नगरों की अनुपस्थिति को दिखाते हैं कि नगर थे ही नहीं, नगर व्यवस्था थी ही नहीं। क्यों यहाँ पे नगर व्यवस्था की अनुपस्थिति क्यों मानते हैं कि नगर व्यवस्था थी ही नहीं? इसका रीजन ये था कि जो भी हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और जो भी स्थल मिले आसपास के क्षेत्र में, जो भी यहाँ पे पुरातात्विक साइट मिले, सबके बीच में सिमिलैरिटी नहीं थी, अलग अलग थी, जिसके कारण से बोलते हैं कि नगर व्यवस्था पूरा स्वरूप एक प्रकार का नहीं रहा होगा, अलग अलग रहा होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आर्थिक राजनीतिक स्वरूप एक प्रकार का नहीं देखने के लिए मिलता है, जिसके कारण से ये बोला जाता है, ठीक है। समझ में आता है दोस्तों, ये पूरा चैप्टर था आपका MHI 010 का। I hope so आपको समझ में आया होगा। अगर आपको इस बुक की पीडीएफ चाहिए जो मैंने यहाँ पे आपको पढ़ाया था, आपको The e nub के टेलीग्राम में ग्रुप में मिल जाएगा। नॉर्मली आपको करना क्या है, The e nub के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है जो वीडियो के, वहाँ पे सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक हैं, टेलीग्राम का भी लिंक है, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा, आप डायरेक्टली Join करके देख सकते हो। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है, वीडियो आपको समझ में आ रही है, कहीं पे भी कोई डाउट नहीं है, अगर डाउट है तो आप डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हो कॉन्टैक्ट करके। और वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही है, हेल्पफुल लग रही है, तो प्लीज़ The e nub channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा और आपको टाइम टू टाइम इसके रिगार्डिंग में अपडेट मिलता रहेगा। तो thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.